को एक नया डिजाइन फ्लार का पेंटिंग का बनाना बताएंगे इसके लिए मैंने लिया है फ्लैड 6 नंबर ब्रश है और मरून कलर मैंने लिया है यह लाइट शेड है बहुत ही तो सबसे पहले मैं इसमें डिप करूँगी इसको मिरून को ब्रेश में मिरून कलर लोगी कलर को पतला रखेंगे तीन रखेंगे और मैं ऐसे एक फ्लार का डिजाइन रफ्ली सा बनाओंगी ठीक है यह दिखिए यह बहुत ही प्यारा बनता है फ्लार इस ऐसे शेडिंग कर दूँगी इसके ऐसे करके मैं छोड़ दूँगी से जैसे मैंने बना लिया इस शेड्स को मैं थोड़ा थोड़ा बढ़ा दूँगी यहां से मैं इतना मल्योंगी और मैं उपर की तरफ इसको मैंने यहां पर ब्रेश को वाश नहीं किया है यह अपने आप ही इसका इफेक्ट आता जाएगा अब यहां यहां पर भी अगें इसी ब्रेश में लूँगी यहां पर नीचे की तरफ पैक्टल बनाएगा और यहां पर मैं एक दो पैक्टल जो है वो इधर की तरफ गिरे हुए भी बाया है इधर साइड की तरफ अब यहां पर लिया है इसी राउंड ब्रेश में और जाज़ा हमने लीव्स बनाने है जैसे हमने दो लीव्स ऐसे पहले गर लीजिए अब मैंने इसको ब्रेश को थोड़ा सा पानी में कर लिया है एक तरफ मैंने यह कलर कर लिया हुआ है बस दूसरी तरफ से हम ब्राउन कर लेंगे आप चाहे तो इसे मिक्स कर दें कि इंसा कलर ही लोगी और यह जो मैंने बनाए थी ना पैटल्स बीच में उसको पहले उपके करेंगे हम बीच में ऐसे दे दिया है इसमें से यलो से ही लाइन निकाल देंगी इस ऐसे वाइट से नीच्छे जगा है तहीं पर मैं यलो यह जैसे यह जगा है यहां पर यह मैं बहुत चोटे सोटे बना रही हूं हलका हलका वाइट का तरच दे की यह जगे हम यह यह बहुत फ्लार बनके रेडी हुआ है यह थोड़ा उपर की तरफ जाएगा यह सेंटर फ्लार है शर्ट का तूपर की तरफ भी बनेंगा और बहुत ही अज्यक्स ते इसे को चेज़ है